चलिए तो हम लोग बात कर रहे हैं मांचत के बारे में मैप्स के बारे में इसमें लाट लेक्चर में हम लोग ने देखे थे विस्ट के पिरमुक ज्वाला मुखी ठीक है आज हम बात करेंगे विस्ट के पिरमुक सागर और महासागर विस्ट के पिरमुक सागर और महासागर याद रखिए, मैप से संबंदित आपके जितने भी चेप्टर खतम होते जा रहे हैं, वो सभी मैप्स के नाम से जवाकी प्लेलिस्ट सोची बने हुए है, उसी में दले हुए है। अब आपके दिमाद में सवाल आता हुगा कि सागर महासागर में अंतर क्या है। सागर किसे कहते हैं, और महासागर कहते हैं किसे हैं। सुनिए, जो सागर होते हैं, यह महासागर से छोटे होते हैं, या ऐसे ऐसे भी कहा जा सकता है, यह महासागर सागर का एक बड़ा रूप है, महासागर, सागर का एक बड़ा रूप है, समुद्य या सागर, असल में महासा सागर का वह वह हिस्सा होते हैं जो आंसीक रूप से जमीन से जोडा होता है आगे हम लोग मेप में देखें भी तो आपको पते चल जाक्शाला मेः को खुद ल uber किसका है महा सागर भर को खुद में Romal यूड़े हुए और धर्ती का लगबग एक चोथाई हिस्सा घेरे हुए हैं इन्हीं की बदल धर्ती पर अलग-लग मौसम और जीवन संभव हुपाता है कि आपको पता हुआ कि इस धर्ती पर धर्ती पर एक अतर पर्सेंट हिस्सा घेरे वाले महासागर हैं आपके और इन्हुमें आपका पानी करीब संताम पिती हिस्सा है है मैं चली अब हम इन की सति देखते हैं मेच देखती है कि इसे आपकी प्यारी पितिवी ज़िए है किक Con Pale of George the आओ कि आपकी ते Zach wanna यह महासागर है कि Living classes यह छोटे अरप सागर बंगाल की खाड़ी फिलिपिन सागर जापान चागर ओकूर्टस्क सागर यह देखिये मुख भूमी त्वारा जुड़े रहते हैं मैंसा वह हिंद महासागर इनका बड़ा रूप है जिसी महासागर इनका बड़ा रूप यह आपका दिछड अंध सागर है कि यह अमका धर्श्डी पसांत सांद महों जाण इकर अंट इकरोस्क्र सागर है, कारा सागर हो गया, बेरिंग सागर, नौर्वियन सागर, लिब्राडोर सागर, बॉफीन खाड़ी, एक बार है नहीं, देख लेते हैं, लोग, जूम करते हैं, ठीट, जिसे आपके अरब सागर हो गया, अधन की खाड़ी है, ठीट, लश्रीप सागर, जावा सागर, सेलेक्स सागर, बांडा सागर, तिमोर सागर, अराफुगा सागर, विश्मार्प सागर, सलोगन सागर, खुरल सागर, ठीग है आपके ऑस्टिलिया के पास, इस पर गार है, आप हम लोग मैप समयन की स्थित देखते हैं, वह इसी हिसाब सेंके जो पॉइंट है, आपको जाद रखना है, यह आपका खोड़ टस्क सागर है, बैरिंग सागर, कारा सागर, नॉर्वियन सागर, ग्रेन लेंड सागर, यह है आपकी प्यारी पिथिभी, यह आपका उस्टलिय महादीप हो गया है, यह एसीया हो गया है, यह यूरोप हो गया है, यह अफीका महादीप है, यह आपका दच्छडी अमेरिका, उपर उत्री हमेरिका, यह उत्री अमेरिका, यह आपका पिसांत महासागर हो गया है, यह आटलांटिक महासागर है आपक यह आपका एंटाव्तिक महासागर है यह आपका हिंद महासागर है जो बिछो किसी तिस के नम पर रखा गया है इसका नम हिंदुस्तान तहीं, पsyuchen सांथos यह स'll महासागर हों गया आपका ठीप, अब हमें स्सागर के बारे में कि बात करें तो चल Васें मों पर छ Над्र utilizz University इस परी संभ मुजणे पर न या चलते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं या मैं लेंड क्वारन साढर एस है आपको याद रखना है के इंडिया को नौ। नौवे के उत्र मैं या का नौ। नौर्भी वे में अवस्थित। अवस्थित आर्गेटिक महासागर का की एक भुजा है इसका नाम हॉलेंड की एक नाविक विलियम्स वेलेंटन की नाम पर रखा गया था कि यह कहा है नौर्वे की उतर में अबस्तेत है एहीं आपका कारा सागर है कारा सागर की बारे में याद रखेंबों कि कारा सागर 叫 के उतर में ढर्नेटिक महा physi Jer такая जो सीद महासागर के भाग। तरह है Leptheo Sagra, कौनसा? Leptheo Sagra. Leptheo Sagra के बारे मैं बताताया आप लोग वो रूस के उत्तर में बसते थे यह भी आपका आरकेटिक Sagar की एक बुजा है, ठीचर है? तरह फूर्वी, यह आपका पूर्वी साघर यह इट का रूस के पास है एक है कि आपका बेरिंग जाघर इसके बारे में यादरर्किनीजागर जोए इन नाविब करे के डी पत्चर बहें जागर सोषने साघर ऐे इनकी को बुझे है राफ 일 में जाने करें लिए जिसने इस सागर को पिथम बार करके चुक्ची सागर में प्रिवेस assumption. फिर ऐसे उक्षोडक सागर् जो आपका है स्पिषण सागर की वायरे में आपके याद रखना है कि सोवीयट रूस में कमचंधन का श्ञषा कर्या दूभी Кश्यमी के परहां यह बाले ये भी आपका श्लिख स्टीर थिमाकर कमछंट करी में परहां से हम्यान करें करते श्ञरी में तरहें कि आपको याद रखना है कि आपकर अब हम आओ कुरिया रूस तरहां जापान दूए की मत देश्थित पेसांत महा सागर का एक भाग है आपका जापान सागर याद रखना फिर आते हम लोग कोछ किस पर पीला सागर कोंसा पीला सागर पीड सागर बोलते हैं और यह आपका पूर्वी चीन है पूर्वी चीन सागर ठीक है इस सागर के उत्तर भाग है जो पीड सागर है आपका पीला सागर यह पूर्वी चीन सागर के उत्तर का भाग का नाम है ठीक है यहीं आपका दच्छड चीन सागर है दच्छड चीन सागर इसके बारी में आपको याद रखना है दच्छड चीन सागर के बारी में कि यह सागर दच्छड कूर चीन, वेतनाम फिलिप्मिन्स वॉनई की मोत्ध दवस्ते थे वर्दमान समय में दक्षिट चीन सागर में चीनी दबदभी के कारण विवाद की स्तिती उत्वन हो गई है क्योंकि यह प्राक्टिक गैस बखने तेल के भारी निच्चेप होने की संभावना है तिर जो विवाद चलता रहता है यही है वह आपको कि ढगाल हुए में दक्षिट चीन सागर हुग वह है कि यह आपका फिलीपिन सागर कम सोके फिलीपिन सागर की बारे में अब की पिसांत महासागr की एक पुझा है। यहीं आपका सुलू सागर है। सुलू सागर आपका याद रखे सुलू सागर के बारे में। यह सागर आपका फिलिविन्स को програм puzzles का यला कलता है। विस्वत रेखा के निकट होने की कारण इसके जर्कताम मन लगवख 25 डिगरी सेल्सियत रहता है। ठीकर? फिर आपका यहीं आपका यह सलेब सिसागर है। कौन सा? सलेब सिसागर। सलेब सिसागर के बारे में याद रखिये कि सुला वेशी सागर के उत्तर में अवस्तित। यह सागर की एक बजा है। ठीकर? फिराते हम लोग जावा सागर। कौन सा? जावा सागर। जावा सागर के बारे में याद रखी कि इंडोनेसिया में जावा द्वीब के ओ तथा बुइनियों द्वीब के दच्छर पिसांत महा सागर का एक भाग है या फिलोरेस सागर है इसकी बारे में याद रखी कि सुनो बे सि एलेंसल ले शुंडा द्विपम के मद्द वस्तित प्यसांत महा सागर क्यम जाए ने यह आपको ती मूर तिमूर महासागर है कौनसा तिमूर तिमूर महासागर के बारे में याद रखी कि हिंद महासागर का एक बार जो तिमूर दूई तथा ऑस्टेरिया के उत्तर बश्चिम तट पर बस्ते थे यहीं आपका बंदा सागर है कौनसा बंदा सागर इसके बारे में याद रखी कि बं सेलीबिच तथा एरियन द्वीब के मंदर फेला है सागर पिसांत महासागर की एक हो जाए ठीक है यह आपका आराप हुआ सागर के बारे में याद रखना कि पूर्वी तिमोर की पूर्वी एबं ऑस्तेलिया इस्तित उत्तर कार्पिटिया की खाड़ी में अवस्तित आराप ह हुआ यह उत्तला सागर है यह सागर आपका हिग महासागर को कि संद महासागर से जोडरता है अबस्तित प्सांत मला कि एक बुजा है ठीक है तसमां सागर कंता समा भिशा G श्रींतुसा भॉली आफसटलिया की है तथा नियोजी लेंड के के बीच बिस दिस मान सुल इस अरब सागर अरप सागर के बारे में आपको याद रख ना है थे-ठिस सागर का और। Ci आइस सगष्ट मांडिस सागर के णाम से उकारा हो जाता हुआ षाल है। तो में यह जीद हिए। जो कजाकिस्तान एक हुझेवेकिस्तान की सीमा इचे थे पिष्टिक है फिर आपका केसपीयं सागर है केसपीयं सागर के वारे में याद रखी के रोस स hungवक, एक कई वार चाह जरतुका है, रोज कजयाकिस्तान तुर्कमेनस्तान ईरान अजर बिजान से घिरा है कैस्पियास सागर एक झील है ठीक है यह विस्ट की सबसे बड़ी खारे पाने की झील है कैस्पियां सागर से घिरे clin some कौन-कोन से देसों से घिरा है कैस्पियन सागर रोज, कजाकिस्तान, तुर्कमिनिस्तान, इरान, अजर्विजान, ठीक है? यहीं आपका इजोब सागर है, कौन सा है? इजोब सागर, इजोब सागर के बारे में आपको हमेशा याद रखना है, यह सागर एउरोप माधी में इस्तिकाला सागर के, उत्तर में क्रीमिया तर्फा रोज से घरा हुआ है यह आपका मिर्श सागर है मिर्श सागर के बारे में याद रखी कि मिर्श सागर इसे अर्भी भासा में बहरेट लूद कहा जाता है एजराय तथा जॉडल की सीमा पर एक नमकीन जल की जीर जो भूमत सागर के समुद्री समुद्र तल से 302 मीट है यहीं आपका यह लाल सागर हो गया है कौन सा लाल सागर के बारे में याद रख लीजिए क्या याद रखना है साउदी एरभ के बश्यम दथम मित एवं एथोपिया के पूर्व घहन्स गाटी में इस्ते थे यह एक खुला सागर है जिसका खारापन 40.000 है इसमें प्रवा यह आपका भूमत दशागर है कौनसा भूमत दशागर के बारे में याद रखना है इसकी अट्लांटिक महासागर की एक हो जाए जो उत्तर में यूरो दच्छन में अफीका तर्थम पूर में इसिया से जिरा हो गया है यहीं आपका यह है एजीन सागर कौनसा एजीन सागर एजीन सागर के बारे में याद रख लिए क्या याद रख लिए ग्रेश तता तुर्की के मद्ध अवस्तित भूमत सागर की एक बुजा जो मरमरा सागर के द्वारा काले सागर से जुड़ा हुआ है रूस यूक्रेन जॉर्जिया रोमानिया बुल्गारिया तर्फ तुर्की के जहाज इसी सागर से होकर गुजरते यहीं आपका आयो नियन सागर है यह टिर आयो नियन सागर आयोनियन सागर के बारे में याद रखना है क्या याद रखना है आपको इटली तथा गिरीज के मंद्द इस्थे भूमद्द सागर से संबंदी थे एक सागर जो एट्डियाटिक सागर से और उत्रांटो जलसन्दी द्वारा संबंते इसके पूर्वी तट पर आयोनियन दूइप प्रवस्ते थे यह आपका यह आपका टेरिनियन सागर कुंसा फिरीनियन सागर इसके बारे में याद रखिये इसका पुरान नाम मेर तरहनम है था यह भूमद्द सागर में इटली बुक भूमी तथा इसके दूई सिचली सार्डेनिया तक कुर्षी का किमद्द बस्ति थे यहीं आपका लिग्यूरियन सागर है यहीं आपका चीज़ है कौँशा लिग्यूरियन इसके बारे में याद रख लिजे इसका पुरान नाम साइनस लिगूस्तिक कसे यह इटली के लिग्यूरिया प्रांद था फ्रांस कोज कोड़ सिका दूई के मद्द सागर में अवस्तित थे यह अपका यहां एट्डियाटिक सागर है कौशा याद रखना है आपको एंडियाटिक सागर आपका भूमद्य सागर की एक गोजा जो इटली तथा क्वेसिया बोस्निया सर्विया एवन अलबानिया की भी जबस थे ते टीप उपर चलें तो यह बाल्टिक सागर है आपको काम सा बाल्टिक सागर कि बाल्टिक सागर के वारे में याद रखी कि अट्लांटिक महासागर के बुजा है कि किसी पी अट्लांटिक महा सागर की है बुजा जो स्वीडन फैनलेंड रोस पॉलने जर्मनी तथा लिजा गाव ग मुरू आनिठ नवहेग से विरा हुआ है ठीक है यह आपका उत्तरी सागर है, उत्तरी सागर के बारे में याद रखी कि उत्तरी सागर आपका, इसका पुराना नाम है Mayor Germanicum, यह सागर United Kingdom, तरहां डेन्मार के मद्द बस्कित है, जिसे जर्मन महा सागर भी कहा जाता है, ठीक है, फिर उपर चले हम लग तो, यह राइट सागर ह हो गए आपका और यही नार्वियन सागर, नार्वेडियन सागर, नार्वियन सागर जो है आपका, यह राइट सागर नार्वी के उत्तर पश्च में अवस्ते जे, इस सागर में कई मत्सद बैंक भी थे, यह आर्केटिक महा सागर की भुजा है, ठीक है यह दोनों, तो हम लगवग लगवग, एजिया, एउरोप, और श्टिलिया, अफिका के देखी लिए कोई छूट तो नहीं है, नहीं कोई नहीं चूट है, अब चलते हैं हम लोग, अमेरिका में, यह आपका केरीबियन सागर, क्या याद रखना है, क्या याद रखना है, सयुक्तराज अमेरिका के दच्छडी भाग में अवस्तित, कहां, सयुक्तराज अमेरिका के दच्छडी भाग में अवस्तित, के अरिवियन सागर उत्तरी अट्लांटिक महासागर की एक भुजाय है, ठीक है, यह आपका सारगेसो सागर है, सारगेसो स सागर आपका अटलांटिक महासागर के उत्री पर्ष्टिमी भाग में 35 डिग्री नौर्ट के आसपास सारगेसु घंस तेरती रहती है जैसे जहाजों के आने जाने में बादा पहुंचती है इसकी सारगेशू घांसू के कारण अट्लांटिक महासागर की इस बाग को सारगेशू सागर कहा जाते हैं करिया है कुछ पधर कर सागर करनाड़ के लेकिश है हो इसलोकर पहरे है विभी याद रखिए कि विफोर्ट सागर आपक अलास्का के चाहिए आपोर्ट जैन। महा णाउस्तर में पते हैं पहुत नख्यों सतḥ। आपका चुकची सागर है कौन सा चुकची सागर इसके बारे में याप रखेंदे कि पलिघर के उकटर में अबस्तितने चुपची सागर आपकेWestrando ने पलिए आपके discipline ऌने महता है इतले हैं अश्वारे नहीं है तक टो याद कुन गटक अदिख incentiv बारे उसके बाद आप लोगों को महा सागर बताएंगे ऐसे हैं तो चलिए पहले हम लोग देख लेते हैं विज historically सागर विज्ट करें हम लोग सागरों के वारे में उसके बाद हम लोग महा-सागरों की इस्तितर भी देख लेंगे मैप में और उसमें पॉइंटों जो हैं उटके मात्पूर उन्हें भी देख लेंगे एडियाटिक सागर एडियाटिक सागर यह आपका भूमत सागर की एक भुजा जो इटली तथा क्वेसिया बोस्निया सर्विया एवन अलवानिया के बीच अवस्तित है इटली की पो नदी इस सागर में मिलती है बेनिसबारी तिराना नगर इसके तठपर अवस्तित है इसके बंदरगा साल बर खुले रहते हैं सीदकाल में बोरा इस थानिया पपन के कारण इसके तठपों का तावमन काफी कम हो जाता है फ्रयाप का एजियन सागर ग्रीज तथा तुर्की के मद्द अवस्तित भूमद्द सागर की एक भुजा जो मारमरा सागर के द्वारा काली सागर से जुड़ा हुआ है रोस युक्रेन जार्जिया, रोमानिया, वुल्गारिया तथा तुर्की के जहाज इसी सागर से भूकर गुजरते है फ्रयाप का आराप कुआ सागर पूर्वी तिमोर के पूर एवं ऑस्टेलिया इस्थित उत्तर कार्पेटिया की खाड़ी के उत्तर में अवस्तित आराप कुआ एक उत्ला सागर है यह सागर हिंद महासागर को तिस सांत महासागर से जोड़ता है भूर-गरवीय तिरिष्टी से यह सुन्दा पलेट का भाग अरल सागर तेथिस सागर का आुस्ष्ट बाग जिसे अरल सागर की नाम से पुकारा जाता है बास्तों में एक जील है जो कजाकिस्तान एवं उजवेकिस्तान की सेमा पर अवस्तित है इसके जलचित मेदिक तर भागेदारी कजाकिस्तान की है सीयर दरिया और आमू दरिया अपना जल इस जील में गिराती है 1950 की तुल्ला में अरल सागल का छेत फल दो तेहाई रह गया है फर बाल्टिक सागर अट्लांटिक महासागर की एक भुजा जो स्वीडन, फिनलेंड, रोस, पॉलिंड, जर्मनी तथा डैन्मार्ग से घरा हुआ है कोपेंड हेगन स्टॉप हों इसके तट पर अवस्तित है फर आपका बंदा सागर इंडोनेसिया के सैली विज तथा एरियन दूइब के मद्द फैलाया है सागर पिसांत महासागर की एक हो जाए इस सागर की उपरी सदय का तामांग साल मर 25 डिगरी सेल्सियस के आसपास रहता है भूमत रहे की यह जलवाई हूँ बाली सागर में दैनिक तथा बारसिक तावांतर 25 डिगरी सेंटिगेट से कम रहता है बैरेंट सागर नौर्वे के उत्तर में वस्तित आर्केटिक महासागर की एक हो जा इसका नाम हालेंड के एक नाविक विलियम बैरेंट के नाम पर रखा था जिसने उत्तरपूर मार्क की खोच में अपने जीवन वितित किया था इस सागर में बड़ी मात्रा में मचलियां पाई जाती है सीद काल में ऐस सागर पूर्ण रूप से जमा रहता है तो यह आपका विफोर्ट सागर अलास्का के उत्तर में विफोर्ट सागर आर्केटिक महा सागर की एक भुजा है इस सागर में काड तुथा जील मचलियां सील मचलियां बहुत आयात में पाई जाती है ग्रिजिस्म रितु में इसके तटों पर एस्कीमो जण्जाती निवास करती है तथ हम अचलियों का आखेट करते हैं वेरिंग सागर अलास्का एवं रूस के मददवस्तित बेरिंग सागर उत्री पिसांत महा सागर की एक बुजाया इस सागर का नाम इसे डैनमार्ग के नाविक वी वेरिंग के नाम पर रखा गया है जिसने इस सागर को पिथम बार करके चुपची सागर में पिर्वेश किया था इस सागर में बड़ी संख्या में क्रोर मचलियां दथम्सील मचलियां पाई जाती हैं थ्रेया आपका विस्मार्ग सागर नीव गिनी के उत्तर पूर में अवस्तित पैसांत महासागर की एक बुजा जो बिस्वत रेखा पर अवस्थित होती है होने के गालन इस सागर की उपरी सतय का तामन 26 डिगरी सेंटिगेट के आसपास देने केवं बारसिकता पंतर 2 डिगरी सेंटिगेट से कम है इसमें काफी वास्पीकरन होता है इस सागर में साल के अनपेकार की मचलियों की भरमार है ठीलयों सहिब तरांज अमेरिका के दच्छडी भाग में अवस्ति केरीवियन सागर उत्रे अट आंटलांटिक महासागर की एक हो जाय इस सागर में बड़ी मात्रा में प्रवाल वीतियां पाय जाती ग्रेस मिकाल में सागर में आने वाले हरीकेन उष्ण कटी बंदी ये चकबातों से भारी मात्रा में जन्धन की हानी होती है फिर है हमार कैस्पियन सागर इसके बारे में याद रखे क्योंकि कई बार कुश्चन पहुच लेता है कैस्पियन सागर से लगे हुए देश कौन कौन से रोज, कजाकिस्तान, तुरुप्मिनिस्तान, इरान, अजर्वेजान से घरा हुआ है आपका कैस्पियन सागर इसका चितपल है 3,71,002 km या जील बिस्की सरसे बड़ी खारे-पानी की जील है फ्रेस सेलेव सागर सुलाबेशी सागर के उत्तर में अवस्तित है सागर, फिसांत महा सागर की एक हो जाए, मकसर जदसंदी की द्वारा यह जाबा सागर से जुड़ा हुआ है गिश्वत रेखा के निकट होने के खाराण, इस सागर में वर्सा अधिक तथा वास्वीकंड भी अधिक होता है फ्रेया आपका चुक्ची सागर बेरिंग सागर के उत्तर में अवस्तित चुक्ची सागर आर्केटिक महा सागर की बुजा है इस सागर में बड़ी संख्या में कोड तथा सील एवं भेल मचलियां पाई जाती है इसके तड़ पर चुक्ची जन्जाती रहती है जो मचलियों मारकर अपना जीवन वितीत करती है कोरल सागर ओस्टेलिया तथा ही न्यूगिनी के मद्द अवस्तित कोरल सागर की सांत महा सागर की एक बुजा है इस सागर में बहुत सी प्रवाल वीतियां जो बंजर हैं प्रवाल वीतियों के कारण इस सागर में नौगमन करना एक कठिनिक कार है सुला बेसी एवं लेसर सुन्डा द्वीपों के मद्द वस्तित प्रसांत महा सागर की एक बुजा है विस्पत रेखा के निकट होने के खारण इसका तामान 25 डिग्री सेंटिगेट के आसपास रहता है और प्रया या मूसलाधार या मूसलाधार बरसा होती है प्रयाप का गिलेली सागर गिलेली सागर जलायल की उत्तरी भाग में अवस्तित एक जीर जिसमें लवडता की मात्रा 240 पित्ती हजार से भी अधिक है इसका तटिये भाग सागर इस तर से 215 मीटा नीचा है इसकी उत्तपत्ती रेट वेली के भर्ल सोरूप हुई है कारा सागर रोस के उत्तर में आर्केटिक महा सागर की एक गोजा जो सीद काल में वर्प से ढखा रहता है इसके तर पर एसकीमो निवास करते हैं इस सागर में हेल, सील तथा कोड मचलियां की बहुलता है सीद काल में यह सागर पूर्प से वर्प से ढखा रहता है ग्रेसम काल में इसके तर पर एसकीमो निवास करते हैं तो मचलियां पकड़ते हैं पर है सूलू सागर यह सागर फिलिपिन्स को वुनियों से अलग करता है विस्वत रेका यह निकट होने के कारण इसके जलता तामाल लगभग 25 डिग्री सेंटीर रहता है तथा लवड़ता 35,000 है पर है आपका तसमान सागर दच्छडी पिसांत महासागर की एक भुजा यह परश्चा 1771 में कैप्टेन को न्यूजिलेंड से इस सागर को पार करके ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया के पूर्वी तर्ट पर पहुंचा था बैडल सागर अंटाग्टीका अंटाग्टीका महासागर का एक भाग जिसकी को बैडल ने 1823 में की थी सोहिद सागर आर्केटिक महा पतर में आवस्ते बर्स भर बर्स भर बरब से ढके रहने के कारण इसे सोहिद सागर कहा जाता है लाल सागर साओधी एरब के पश्चिम तथा मिस्ट से एवं इथोपिया के पूर्व ध्रहंस्त घाटी में इस्तित एक खुला सागर जिसका खारा पनी चालीश कुती हजार ह इसमें प्रवाल निच्चे मिलते हैं यह सोहिज की खाड़ी और सोहिज नहे द्वारा मुहमत सागर से संबत है तथा बाब अलमंदेव जलसंदी द्वारा अरब सागर से जुड़ा है इसका नाम मेर, रूब रूम तथा पुरा नाम साइनस अरेवीकस है फिर है अरल सागर यह उजबेकिस्तान तथ कजाकिस्तान की सीमा पर इस्तिति एक आंतरिक सागर है जो एसिया में कैस्पियल सागर के बषच्याद दूसरा बड़ा तथा विस का चौथा बड़ा आंत्रिक सागर है इसमें सियर दरिया तथा आमुदरिया नदिया आपकी गिलती है ऐसा माना जाता है कि एरल सागर टेथि सागर का आउस्टिष्ट भाग है तथा आपका उकोटस की सागर पिसांत मासागर का एक भाग है पर आपका Japan सागर, Asia मुक्ख भूमी, तरहा जापान के दूइब में के मद्द पिसांत महासागर का एक भागई, पर तिमोर सागर, हिंद महासागर का एक भाग, जो तिमोर दूइब तरहा ऑस्टेलिया के उत्तरफश्चमी तठपर पिस्ते थे, पर आपका पीद सागर, उत् पिल्दिया की खाड़ी इस्तितु है ये विसका सब से कम गहरा साख रयाकर। पर्यावक का बंढा साख पूर्भी मलायाज दौइप समों के पास सैलेवीजी। दौइप के दच्च्रपूरु गुरु तथा से-्राम इज्राइल दथन जॉर्डन की सीमा पर एक नंग कीन जल की जील जो भूमाद सागर के समुद तल से भी 302 मीटर गह रही है, पिथवी की सतय का यह सबसे निचला बिन्दु है, इसमें उत्तर में से जॉर्डन नदी मिलती है, इसका खारापन 238 पिती हजार है, फिर आपका इ दूइब के दच्छडपूर इस्तितिक सागर, जो अंटार्ग्टिका प्राइदीब के लायसेन आई सेल्प के पुत्तरपूर इस्तितिति, यह साउध सेंडविच दूइब, साउध जॉर्जिया दूइब तथा साउध और कनी दूइब से घरा हुया, प्राया आयोनियन स सागर, इटली तथां ग्रीस के मद इस्तिति, भूमद सागर से समद्धितिक सागर, जो अडियाटिक सागर से ओट ट्रांटो जदसंदी द्वारां समद्ध है, इसके पूरवी तट पर आयोनियन दूइब इस्तितिति, परेउत्तरी सागर, इसका पुराना नाम मेयर जर्म मैनी कम है, यह सागर उनाइटिट के गड़म तथां डैन्मार्ग के मद इस्तिते थे, इसे जर्मन सागर भी कहा जाता है, यह मत्सन, तेल तथां प्राक्टिक से के लिए पिसितितियाब का, इसका पुरानाम इयोक्सीन, सागरे यह पॉन्टस है, यह तुर्की के उत्तर, म रॉमानिया, यूक्रैन, सोवियत रूफ से मैं से लगती है, यह बॉस फोरस मरमरा, डाडल, डाडल, लिम्नेल्स, एजी एन सागर से संबनते हैं, इसका संबन्द अजोब सागर से भी है, इसमें डेनिव, निश्टर, तथां नीपन अलियां गिरती है, टर, टरी, नियन सा इसका पुरान नाम, मैयर्टर हैनम था, यह बुम्नत सागर हैं इétaली, मुक्वोंई तथां इसके दूइप, शिसली, साइडीनिया, तथां कॉर्ड सीका के मत भंनता थ Town, मरमना थागर, इसका पुरान नाम, पॉर्फ, पॉन्टिस थां, पुर्वchn तथां एसीया के मत तु जोड़ता है तर्यापका लिगूरियन सागर इसका पुराना नाम साइनस लिगूस्तिकस है यह एकली की लिगूरिया फ्रांस में कोर सीका दूइब के मद्ध है वो मद्ध सागर में अवस्ते थे जेनववा इसी तटके पर अवस्ते थे सारगैसो सागर अटलांटिक महासागर के उत्तर फश्चिम भाग में 35 दिगरी नौर्थ के आसपास सारगैसो गहांस तेरती है जिससे जहाजों के आने जाने में बादा पहुंचती है इसकी सारगैसो गहांस के कारण अटलांटिक महासागर के इस भाग को सारगैसो सागर कहा जाता है इन घांसों के मद्ध इल्ज साप जैसी मचली बड़ी चंख्या में पाई जाती है प्रयापकी लिब्राडोर सागर कनाडा के लिब्राडोर प्रायदीब के उत्तर में कनाडा तथा ग्रेनलेंड के मद्ध अवस्तित है सागर उत्री अटलांटिक महा सागर की एक हो जाए यहीं से आपकी लिब्राडोर नामक ठंडे जल्कीदारा प्रवाहित होती है नार्वेजियन सागर यह सागर नौर्वे के उत्तरपस्ट में अवस्तित है इस सागर में कई मत्ध से बैंक भी है यह आर्केटिक महा सागर की बोजा है भूमद सागर अटलांटिक महा सा सागर से जोड़ आगया है यह सागर यह ग्रोप महादीब महहिस्तित चाला सागर के उत्तर में क्रिम ब्राइदीप परश्थते थे ल besteik घ्रेमाय उकें 600 रोग घा związाति तिमोर सागर, यह सागर तिमोर दूई तो था उत्री पश्मी ऑस्टलिया के मद्द अबस्ते थे, यह हिंदमाज सागर की एक हो जाए, यह है आपका दच्छन चीन सागर, जो चल जाना रहता है, विवादों में भी यह, यह सागर दच्छन पूर्ग चीन, बेतनाम, फिलिप होने की संभालना है, पर यह आपका फिलिपिन सागर, फिलिपिन इस दूर्गों के पूर में इसने पिसांत महासागर की एक हो जाए, ठीक हो, यह थे आपकी प्रमुक्त सागर, चलिए अब लोग बात करते हैं, महासागरों की बारे में, आज सागर हम लोग उने सभी देख दिख दिए हैं, ठीक है, आप महासागर देखते हैं, तो यह आपका आर्गेटिक महासागर, यह आपका पिसांत महासागर, यह आपका अटलांटिक महासागर, यह हिंद महासागर, और अंट्रार्टिक महासागर, ठीक है, अंट्रार्टिक महासागर, कितने पांच, एक, दो, तीन, चार, और यह उपर एक, पांच, आर्केटिक महासागर है, अब इनके बारे में जो हमें मुक्तत हैं, उनको याद रखना है, क्या है मुक्तत? सबसे पहले बात करते हैं लोग पिसांत महासागर के बारे में पिसांत महासागर पिसांत महासागर सांत पिसांत जो जितना बड़ा होता है उतना ही सांत होता है पितवी पर सभी पांच महासागरों में पिसांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है इसका चित फल अब का है 16 करोड 57,740 कितना 16 करोड 57,740 यह सभी महासागरों में सबसे दिक गहरा महासागर है इसकी वोसत गहराई है 4572 मीटर पिसांत महासागर की आकरती है त्रवजाका इसका विश्तार है समस्त इस्तल भाग के छित्फल से भी अदेखे यह उत्तर में उत्तर में बेरिंग जटसंदी और दक्षिन में अड़ पष्य में एजिया महाधी तिथ्म पूर में उत्तर तिथर अमेरिका महाधी से घरा कुँछा है तिक अंतरश्ठी ये 지दी रेका, पिसांत महासागर से होकर गुजरती है पिसांत महासागर की दोनों तटों पर बलिद परवत सेंखलाएं पाई जाते हैं इस महासागर में तेंच अवस्तित है फिर आपका अट्लांटिक महास आगए यह आपका अट्लांटिक महास आगए हो गया तो यह था आपका 27 महास आगए ठीक है इसकी आपकी आपकी तिर्वजाकार है इसकी सबसे गहरा गरत है मेरियान ट्रेंच फिर आट्लांटिक महासागर पिसांद महासागर के बाद यह इसका दूसरा सबसे बड़ा सागर है इसका आपकार अंग्रेजी के ऐसा आपकार के से मिलता है जुलता है इसका चित फ़ल है 8.296 करोड़ किलूमीटर यह महासागर के question में उत्तरी अमेरिका दच्चन में अमेरिका तथा पूर में यूरो अफीका अवस्तित है उत्तर में ग्रीन लेंड तथा दच्चन में भात खुला हुआ इसका सरवादी कर्टक इसी में पाए जाते हैं कि मद कर्फक अब अत्लाईटिक कर्टक इससे दो भागों में विवयद्त करता है ना कि बहूमत द्रेखा कि उत्तर कर को रिदोेशा चेलिंजर अंग है कर दें इसी महासागर में आप लेद्व करत निए प़हाज बिलुप्त हो जाते हैं ठीक फिर आपका हिंद महासागर कि हिंद महासागर अटलांटिक महासागर से भी छोटा है इसका पुल्चितफल साथ करोर 34,25,500 किलोमेटर इस महासागर का उत्री कनारा पूर्धा विक्सित ना होने की कारण होने तथा कटा-कटा होने की कारणड से अर्द महासागर भी कहा जाता है, इस महासागर में उत्तर में एसिया, वश्चिन में अफिका, पूर में एसिया, दच्छिन पूर में ऑस्टिलिया, तथा दच्छिन में अंटार्क्टिका महादीब से गिरा हुआ है, दच्छिन में अंटार्क्टिका के पास इसका समझ पिस जिसमागें दायमेंबंड टीना गर्द सुन्धा से अधिगठा है इस महासागर में का रस काकर भारत इवन अठीका के मंध दवस्तेत और यह कहा संगा की उत्तरी सिमान है आर के टिक महंतर ओ जाग तो और तैन्य गेवी ज CatchikमाMost महासागर के पिरमुक बेसें, ग्रीनलेंड तथा नोर्वें, इस महासागर के अधिकांसवाकपर बर्ग की पर्ग जमी उत रहती है, बेस में सरवादिक चोड़ाई वाला महादीर बगनतट, साइवेरियन सेल्व इसी महासागर की है, फराव कटक, स्पेट्सबर्ग कटक इस महासागर के पिरमुक कटक है, फर आपका अंटार्क्टिक महासागर, या महासागर दच्छडी द्रोग की तरह अवस्ते थे, इसे दच्छडी महासागर भी कहते हैं, इसका सीमांकन ग्रेट बेस्ट बिंदू ड्रेफ्ट द्वारा होता है, इसलिए अंटार्क्टिक महासा सागर का दच्छिटी भाग कहते हैं तो यह थी आपके महासागर अब एक बार सागरों महासागरों की इस्टेदी देख लेते हैं इसके बाद खत्म करते हैं इस चेप्टर को यह आपका अंटार्टिक महासागर है अटलांटिक महासागर है फिसांत महासागर है इंद महासाग सागर है पूर्भी साई वेरियन सागर है बैरिंग सागर है ओको डस्क सागर है जापान सागर है आपका पीला सागर है पूर्भी चीन सागर है दचीन सागर है, दच्छडी चीन सागर, फिलिफिन सागर है, यह आपका सुलू सागर है, यहीं आपका सलिबस सागर है, जावा सागर है, फिलोरेंस सागर है, तिमोर सागर है, बांदा सागर है, अरापुआ सागर है, ठीक है, कोरल सागर है, तसमान सागर है, यह आपका सागर है, यह अरल सागर है, कैस्पियन सागर है, एजोब सागर है, मरिस सागर है यह आपका, काला सागर है, यह आपका भूमत सागर है, लाज सागर है, कौन सा, लाज सागर है, यहीं आपके देखिए यह लाइन से, यह आपका एजियन सागर, यहीं आपका एजियन सागर, य यह आपका एडिार्टिक सागर है, उत्री सागर, हराइट सागर, नौर्बियान सागर है, ठीक है. तो यह थे आपके सागर और महासागर, हम लोग बात करेंगे, किसके बारे में, सागर और महासागर देख लिए, अब इसकी फिर्मों जल्द हराओं के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है?